हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टो माई यूट्यूब चैनल नीशा की रसोई और मैं हूँ आपकी दोस्त नीशा आज मैं आपके लिए एक और रेसिपी लेकर के आगई हूँ जो की है दाल वाली कड़ी की रेसिपी ये बनाने में बहुत ही इजी है बहुत ही टेस्टी बनती है आप ट्राई ज़रूर कीजेगा और मुझे कमेंड में मैसेज कीजेगा चले स्टार्ट करते हैं पीरा, सोप, सिर्सम, लौंग, मेथी, चनादाल, कसूरी मेथी, तड़के के लिए कस्मीरी लाल मिर्च, तिखा लाल मिर्च, धनिया पत्ता, कसयव अधरक, टमाटर, लंबे चीरेवे कच्ची मिर्ची, करी पत्ता और यह हमने कड़ी का बेटल तैयार किया है, जिसमें हमने पहले से ही हल्दी, नमक और हींग डाल रखती है, तो आईए बनाते हैं कड़ी, कड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम कड़ाई गरम करेंगे, उसमें मैं डाल रही हूँ करीबन दो से तीन चम्मच रिफाइंड सिर्सम, जीरा, 100 पिक्ष एक चुटकी, मेथी दाना, और चार पीस लॉंग, आप गैस जब भी कड़ी बनाएंगे, बैटल में पहले से हींग और हल्दी और नमक देंगे, तो कड़ी का स्वाट डबल हो जाता है, तो गुना बढ़ जाता है, चना दाल की कड़ी बना कर देखिएगा गैस बहुत टेस्टी बनती, इसलिए ये विडियो आज मैं आपके साथ सेयर कर देखिएगे, तो हमारा राई, जीरा, मेथी, सूताना सब फट के तयार है, अब इसमें हम डालेंगे, चना दा, अब जब एक गन्ते पहले पानी में सोप करके रखा है, आप जब एक चना दाल की कड़ी बनाए, चना दाल को एक हम्टा पहले सोप कर घिगो के रखेएगे, और उसको फिर छान लें अर्ची से, झलने में, अब इसको तेल में अच्छी से वाई खून लें, किसी भी अद्रग अब इसमें डालेंगे करी पकता अगर आपको मेरी टीज पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरुद किजिए गाइज अबूली एज एंद टीज जर दो किताएज़ गोष्टर सब्सक्राइब जरुद किस्राइब नापी आपक दीजिए लुड़ना बिटीज एंदेख अप्किंगा, अपन कर और घ्र, अपनार नेसमें डालेंगे अप्टी, अच्छी मेर्च लमीच चीरेवे, आप्टी, लू अब इसमें डालेंगे घटेवे टमाटर एक टमाटर क्योंकि यह हाइब्रीड वाले नहीं तो यह ज्यादे खटे नहीं होते इसलिए मैंने बड़ा एक टमाटर दिया लिए और थोड़ा साइस में नमक डाल रही हूं आप अपने स्वाथ के अनुसार नमक डालें हमारे तीखा कम खाते हैं इसलिए मैं मिर्च कम डाल रही हूं बड़ आप अपने स्वाथ के अनुसार जिसको तीखा चाहिए तीखा जिसको कम तीखा चाहिए कम तीखा उसी साब से डाला और बैस कड़ी तभी टेश्टी बनती है जब आप पहले से कड़ी में नाप कर पानी बराबर डालें उपर से पानी डालने से कड़ी कम टेश्टी बनती है तो मैंने क्या किया है पहले से ही जैसे एक कटोरी दही लिया उसमें आधा कटोरी बेशन और उसमें कम से कम बड़े गिलास में आधा लीटर पानी डाला है अभी गाइज में इसमें थोड़ा सा मिर्च डालूंगे तीखा मिर्च मारिया कम मिर्च खाते हैं इसलिए मैं कम डाल रही हूं अब इनेश्ट इस हम इसमें कटी का बेटल डालेंगे देखिये गाइज बहुत सुंदर कलर आया है ना अब हम इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे इस तरह चलाते रहेंगे वरना दढ़ी फटने का ड्यर रहता है देखिए गाइस हमारी कड़ी कितने बड़ियां बनकर तयार हुई है अगर आपको पसंद आए तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आपको पसंद आए तो अगली बार में और मज़ेदा डिस लेकर आपके पास आऊंगी ठीक है गाइस बाइ